हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आपकी इन दिनों काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते रहते हैं पुरानी वाली CISF head constable ministerial भर्ती परीक्षा से संबंधित। कुछ लोगों का ये कहना है कि इसके परीक्षा एक्सटेंड हो गए हैं, कुछ लोगों का ये कहना है कि इसके एडमिट कार्ड क्यों नहीं अभी आ रहे हैं, क्या ये नोटिस फेक है। आपके मन में जो भी डाउट है दोस्तों, इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप क्लियर करने वाला हूं। आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे, साथ के साथ आपकी परीक्षा क्या एक्सटेंड हुई है या फिर एक्सटेंड हो सकती है, यानी आगे बढ़ सकती है कि नहीं, पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहिए इस वीडियो में। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। आपकी सबसे बड़ा कन्फ्यूजन जो है, बीएसएफ की परीक्षा बारह मार्च को है, क्या इसकी परीक्षा की वजह से आपकी परीक्षा एक्सटेंड होगी यानी खिसकेगी क्या? देखिए दोस्तों, आपकी परीक्षा खिसकेगी बिल्कुल नहीं। सीआईएसएफ अलग डिपार्टमेंट है, बीएसएफ अलग डिपार्टमेंट है, दोनों अपने अपने डिपार्टमेंट की परीक्षा कंडक्ट कराएंगे। और बीएसएफ की परीक्षा भले ही एक्सटेंड हो जाए यानी खसक जाए, लेकिन आपकी सीआईएसएफ की नहीं खिसकेगी, हंड्रेड परसेंट होगी, क्योंकि सीआईएसएफ की न्यू रिक्रूटमेंट की प्रोसेस भी स्टार्ट हो रखी है। पुरानी वाली भर्ती CISF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो चल रही है उसको डिपार्टमेंट अब बहुत जल्द कंप्लीट कराना चाहता है और 100% कॉलेज वगैरह सब कुछ डिसाइड है, सेंटर वगैरह। आपकी परीक्षा 101% कंडक्ट कराई जाएगी। आप लोग लास्ट प्रिपरेशन में बने रहें। और एक बात आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा ये भी कमेंट आते रहते हैं कि अगर परीक्षा 11 मार्च के बजाय 19 मार्च के अगर रहते हैं आपका, तो क्या एक साथ एडमिट कार्ड जारी होंगे? एडमिट कार्ड दोस्तों एक साथ ही जारी होते हैं, ऐसा नहीं है कि किसी का बाद में जारी होगा, एक साथ ही एडमिट कार्ड आना शुरू हो जाएगा मार्च के फर्स्ट वीक से। आप लोग निश्चिंत रहें। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही आप लोगों के लिए कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी डेफिनेटली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा।